साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए mp patwari 2023 की एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण video है, फ्री प्रैक्टिस सेट नंबर 6। यानी कि इससे पहले हम 5 प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, जिनमें 3 प्रैक्टिस सेट आपके सामान्य प्रबंधन के हैं और 2 प्रैक्टिस सेट आपके कंप्यूटर के हैं। ठीक है, जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम इस video series के अंतर्गत कवर कर रहे हैं और सिंपल भाषा में आपको समझाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। देखिए, सामान्य प्रबंधन का सबसे मेन विषय यही है कि अगर आप सामान्य प्रबंधन की भाषा को समझ गए तो आप बड़ी आसानी से किसी भी प्रश्न का आंसर दे सकते हैं, और अगर आप भाषा में उलझ करके रह गए तो आपके लिए बड़ी मुश्किल साबित होने वाली है। ठीक है, तो हर एक प्रश्न को डिटेल में आपको सिंपल भाषा में समझाते हुए आगे बढ़ेंगे। चलिए, video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहली बार आए हैं। आबकारी का भी प्रैक्टिस सेट शुरू हो चुका है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आबकारी की लिंक दी गई है, वहां पर जाकर के आप आबकारी की फ्री प्रैक्टिस सेट लगा सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। यानी कि चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, कौन सा कथन इसमें से सही है। देखिए, ऑप्शन ए, एकाकी व्यापार एक जटिल कार्य है, एकाकी व्यापार एक अमितव्ययी व्यवस्था है, इसमें शीघ्र निर्णय लिया जा सकता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। सही कथन चुन करके आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। चलिए आंसर देखते हैं, फिर उसके बाद में उसके बाद में एकाकी व्यापार के बारे में आपको सारी जानकारी देते हैं। देखिए, प्रश्न का सही आंसर है सी, यानी कि इसमें शीघ्र निर्णय लिया जा सकता है। किसमें? एकाकी व्यापार में। ठीक है, चलिए आपको जानकारी देते हैं इस प्रश्न के बारे में। देखिए, तो एकाकी व्यापार से आशय है कि ऐसा व्यापार जिसको केवल एक व्यक्ति के द्वारा संचालित किया जाता है। अगर एक व्यक्ति होगा तो वो बहुत जल्दी अपने निर्णय ले लेगा। ठीक है, इसलिए इसमें निर्णय क्या होता है, आसानी से लिया जा सकता है। देखिए, अगर आप कोई व्यापार चालू कर रहे हैं, ठीक है, और अगर आप केवल अकेले ही व्यापार को चालू कर रहे हैं तो उसमें आप निर्णय बड़ी आसानी से और बहुत जल्दी ले लेंगे। लेकिन अगर एक से अधिक व्यक्ति होंगे या फिर बहुत सारे व्यक्ति मिलकर के कोई व्यापार चालू करेंगे, उसमें क्या होगा कि निर्णय लेने में बड़ी परेशानी आएगी और समय भी बहुत ज़्यादा लग सकता है। ठीक है ना, इस वजह से जो एकाकी व्यापार का सबसे अच्छा जो मतलब कह सकते हैं जो विशेषता है वो यही है कि इसमें आप आसानी से और बहुत जल्दी निर्णय ले सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए, प्रश्न नंबर 2, साझेदारी संगठन की नींव सबसे पहले कहां पर पड़ी थी? तो साझेदारी संगठन क्या होता है, जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर के कोई व्यापार शुरू करते हैं तो उसको हम साझेदारी व्यापार करते हैं और ऐस कहते हैं, और ऐसे संगठन को साझेदारी संगठन कहते हैं। शुरुआत कहां से हुई थी? तो अमेरिका, जर्मनी, भारत या फिर रोम। ये आपका मैनेजमेंट की हिस्ट्री से प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, तो मैनेजमेंट की हिस्ट्री से भी 2 से 3 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। चलिए आंसर देख लेते हैं। प्रश्न का सही आंसर है यानी कि अमेरिका से जो है साझेदारी संगठन की शुरुआत हुई थी। हमने आपको बता दिया साझेदारी संगठन क्या होता है, दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में मिलकर के कोई व्यापार शुरू करते हैं तो ऐसे व्यापार को साझेदारी व्यापार और ऐसे संगठन को साझेदारी संगठन कहा जाता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, वीडियो पसंद आ रहा तो लाइक कर देना मेरे भाई, आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं। अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए, अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दीजिए कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जो आपका मैनेजमेंट है, जो आपका कंप्यूटर है, जो पटवारी की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको तैयारी यहाँ पर कराई जा रही है Success Junction के ऊपर। देखिए साझेदारी संगठन की आवश्यकता ही क्यों पड़ी भाई? पहले लोग एकाकी व्यापार करते थे, अकेले व्यापार करते थे, ऐसी क्या प्रॉब्लम हो गई कि साझेदारी संगठन की आवश्यकता पड़ने लगी? देखिए एकाकी व्यापार में पूंजी की कमी होती थी, एकाकी व्यापार की समृद्धि का प्रबंध मुश्किल होता था, प्रतिस्पर्धा बढ़ाने के लिए, या फिर इनमें से सभी। चलिए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है डी, यानी कि इनमें से सभी। तो देखिए साझेदारी संगठन से अधिक पूंजी एकत्रित की जाती है, व्यापार की समृद्धि का भी प्रबंध हो जाता है तथा प्रतिस्पर्धा भी बढ़ती है। अब देखिए मान लीजिए आप अकेले कोई कार चालू कर रहे हैं, कोई आप व्यापार चालू कर रहे हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 1 लाख या फिर 2 लाख रुपए लगा करके व्यापार शुरू कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन वहीं पर अगर आप बहुत सारे साझेदारों को ले लेते हैं अपने साथ में, ठीक है, 5-6 लोग मिलकर के शुरू करते हैं, तो कोई बड़ा व्यापार आप चालू कर सकते हैं जिसमें कि 10 से 15 लाख, 20 लाख, 50 लाख भी आप रुपये लगा सकते हैं। यानी कि एक जो आपकी साझेदारी वाली व्यापार होते हैं उसमें आपको पूंजी की कमी नहीं रहती, पूंजी आपके पास में पर्याप्त आ जाती है, ठीक है। समृद्धि के लिए बहुत सारे दिमाग काम करते रहेंगे तो उसमें समृद्धि में नए नए आपके टेक्नोलॉजी आएगी, नई नई आपकी जो है विचार आएंगे, तो समृद्धि भी आपके व्यापार की हो जाएगी अगर वो साझेदारी व्यापार है, ठीक है। और प्रतिस्पर्धा बढ़ाने का मतलब है कि अगर आप मिलकर के कार्य करेंगे तो जो दूसरे लोग देखेंगे उनमें भी जो है प्रतिस्पर्धा की भावना बढ़ेगी, चलो हम भी मिलकर के कार्य करते हैं या कुछ नया करते हैं, तो क्या होता है, प्रतिस्पर्धा की भावना भी बढ़ती है किसमें, साझेदारी संगठन में। तो इसलिए साझेदारी संगठन की आवश्यकता पड़ी। इसका आंसर इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। इनमें से सामान्य साझेदार का गुण कौन सा है? जो जनरल साझेदार होता है, जो जनरल पार्टनर होता है, इनमें से कौन सा गुण उसका होता है? सीमित उत्तरदायित्व, असीमित उत्तरदायित्व, जो केवल लाभ में हिस्सा लेता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है बी, यानी कि जो जनरल जो साझेदार होता है उसका असीमित उत्तरदायित्व होता है। देखिए सामान्य साझेदार का असीमित उत्तरदायित्व होता है, जबकि जो स्पेशल साझेदार होता है उसका सीमित उत्तरदायित्व होता है। अभी उत्तरदायित्व का मतलब है, देखिए सामान्य साझेदार जो होगा उसका असीमित उत्तरदायित्व, यानी उसके ऊपर बहुत सारी टेंशन होगी, भाई इसको बाजार में बेचना भी है, इसको अच्छा बनाना भी है, इसको यहाँ पहुँचाना है, वहाँ पहुँचाना है, इनके पास पहुँचाना है, यानी कि जो जनरल साझेदार होगा उसके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियाँ होंगी। उत्तरदायित्व का अर्थ है जिम्मेदारियाँ, ठीक है। और जो स्पेशल जो आपका कस्टमर होगा, जो स्पेशल साझेदार होगा, वो उस पर उसके पास बहुत कम जिम्मेदारी होगी, यानी कि उसने कह दिया देखो भाई ऐसा मैं पैसा लगा रहा हूँ और मुझे इतना प्रॉफिट चाहिए, आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। तो वो क्या होता है, वो एक स्पेशल जो है आपका साझेदार होता है वो ज, और जनरल साझेदार ऐसे होते हैं जो लोग मिलकर के, जो मेन मालिक होते हैं जिनको भाई सब कुछ देखना होता है वो जनरल साझेदार होते हैं, और जो जिनको अलग से केवल पैसा लगाना होता है वो क्या होते हैं, स्पेशल साझेदार होते हैं, ठीक है। तो जो जनरल साझेदार होता है उसके ऊपर असीमित उत्तरदायित्व यानी कि बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न।
एकाकी व्यापार का कार्यक्षेत्र होता है, यानी कि अगर आप सिंगल खुद अपना कार्य शुरू कर रहे हैं तो उसका कार्यक्षेत्र कैसा होता है, सीमित होता है, असीमित होता है, व्यापक होता है या फिर ऑल। आइए आंसर देखें। प्रश्न का सही आंसर है ए, यानी कि एकाकी व्यापार जो होता है, एकाकी व्यापार में पूंजी की कमी होती है। आप कम पूंजी में कोई व्यापार शुरू करेंगे तो इसका कार्यक्षेत्र भी क्या होगा, सीमित होगा। यानी कि आपने छोटा सा कोई व्यापार शुरू किया, मान लीजिए आपने कह सकते हैं जैसे बीड़ी वगैरह बनाते हैं लोग, बीड़ी वगैरह बनाने का काम आपने शुरू किया तो क्या आपने बहुत कम पूंजी लगाई तो इसका क्या होगा, जो कार्य क्षेत्र होता है वो बहुत सीमित होता है। घर के लोग मिलकर के, मतलब कि चाची, मम्मी, ताई, बुआ सब लोग मिलकर के बीड़ी वगैरह बना सकते हैं। आपने देखा भी होगा बहुत जगह, बहुत सारी जगह में। तो कार्य क्षेत्र कैसा हो गया, सीमित हो गया। वहीं पर अगर आप कोई बड़ा व्यापार शुरू कर रहे हैं, यानी साझेदारी व्यापार शुरू कर रहे हैं, तो आपने मान लीजिए शूज़ वगैरह बनाने का व्यापार शुरू किया बड़े लेवल पर, तो आपको साझेदारों की आवश्यकता पड़ेगी। यानी कि एकाकी व्यापार का कार्यक्षेत्र सीमित होता है, जबकि जो साझेदारी वाली व्यापार होता है उसका कार्यक्षेत्र असीमित होता है, बहुत सारे लोगों की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, चलिए उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। तो मेरे वीडियो को लाइक करने में क्यों हिचकिचा रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, अच्छे व्यूज़ आएंगे तो हमको मोटिवेशन मिलेगा, हम लगातार आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेकर के आते रहेंगे। ठीक है ना। अभी कंप्यूटर वाली वीडियो पर आपने उतना इंटरेस्ट नहीं दिखाया है तो मैं कंप्यूटर वाली सीरीज समाप्त कर दूंगा, बंद कर दूंगा, क्योंकि आप इंटरेस्ट ही नहीं दिखा रहे हैं। ठीक है ना। तो ऐसे मैनेजमेंट और कंप्यूटर दोनों को बराबर सहयोग देना जिससे कि लोगों तक पहुंचे चीज़ें। ठीक है, हमको मोटिवेशन मिले, हम अपना 3 से 4 घंटा एक वीडियो बनाने में अगर बर्बाद कर रहे हैं तो मेरे भाई हमको कुछ मोटिवेशन तो मिलना चाहिए, है ना, थोड़ा बहुत आपका सपोर्ट तो मिलना चाहिए। तो अपने दोस्तों को टेलीग्राम ग्रुप में, फेसबुक पर हर जगह शेयर कीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट। शेयर करने का कोई पैसा नहीं लगता है और ना ही लाइक करने का कोई पैसा लगता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए एकाकी व्यापार की स्थापना सरल है क्योंकि, मतलब अगर आप सिंगल खुद अपना व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो काफ़ी आसानी से शुरू कर सकते हैं। क्यों, ऐसा क्यों है? देखिए, इस व्यवसाय की स्थापना में कम पूंजी लगती है, इसमें पूर्ण नियंत्रण की गुंजाइश नहीं है, इसमें वैधानिकता, वैधानिक जटिलता है या फिर सभी। चलिए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है ए, यानी कि इस व्यापार, इस व्यवसाय की स्थापना में कम पूंजी लगती है। हमने आपको बताया है अगर आप कोई छोटा व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो आप मुश्किल से 1 लाख रुपए के अंतर्गत भी आप कोई भी अपना व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। तो इस व्यवसाय की स्थापना में कम पूंजी लगती है, यानी पैसे की कम आवश्यकता होती है। देखिए, एकाकी व्यापार का नियंत्रण एक ही व्यक्ति के हाथ में होता है तथा इसमें कम पूंजी के द्वारा भी व्यापार शुरू कर सकते हैं। ठीक है, तो यही इसकी मेन वजह है कि आप लोग, मतलब बहुत से लोग एकाकी व्यापार करना पसंद करते हैं क्योंकि 1 या 1.5 लाख रुपये में अपना, रुपये में अपना व्यापार शुरू कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, साझेदारी संगठन अवैध घोषित हो जाता है कब? अगर कोई भी साझेदारी संगठन है, 4-5 लोगों ने मिलकर के कोई काम शुरू किया है, वो अवैध घोषित हो जाएगा किन परिस्थितियों में पूछा गया है। देखिए, साझेदारों की संख्या अगर 2 हो, विदेशी दुश्मन के साथ व्यवसाय किया जाए, व्यापार व्यवसाय का उद्देश्य कानूनी हो, या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं। प्रश्न का सही आंसर है बी, यानी कि विदेशी दुश्मन के साथ व्यवसाय। अगर आप किसी भी विदेशी दुश्मन के साथ में व्यवसाय कर रहे हैं तो आपका जो साझेदारी संगठन है वो अवैध घोषित कर दिया जाएगा भारत सरकार के द्वारा। देखिए एग्जाम्पल बताते हैं। देखिए, अगर किसी विदेशी दुश्मन के साथ व्यवसाय किया जाए तो साझेदारी संगठन को अवैध घोषित कर दिया जाता है। उदाहरण के लिए गलवान घाटी का जब केस हुआ था तो चाइना के 350 ऐप्स को क्या कर दिया गया था, बंद कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि हम दुश्मन देश के साथ में अपना व्यवसाय मतलब कर रहे थे। टिकटॉक वगैरह किसका था, चाइना का था ना, टिकटॉक वगैरह, ब्यूटी प्लस वगैरह, इन सबको बंद कर दिया गया था सरकार के द्वारा। तो साझेदारी संगठन अवैध घोषित हो जाएगा अगर आप दुश्मन देश के साथ में व्यवसाय या फिर व्यापार करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, निष्क्रिय साझेदारी का दायित्व होता है। जो निष्क्रिय साझेदार होता है उसका क्या दायित्व होता है, मतलब सीमित दायित्व होता है, असीमित दायित्व होता है, पूंजी तक सीमित होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देखें। प्रश्न का सही आंसर है सी, यानी कि जो निष्क्रिय साझेदार होता है उसका पूंजी तक ही उसका जो है दायित्व सीमित होता है। देखिए, निष्क्रिय साझेदारी का कार्य सिर्फ और सिर्फ पूंजी लगाना है, मैनेजमेंट का कार्य निष्क्रिय साझेदार का नहीं होता। जो निष्क्रिय साझेदार होता है वही जैसा हमने आपने शुरू को बताया था, शुरू में आपको बताया था कि निष्क्रिय साझेदार क्या करेगा, सिर्फ पैसा दे देगा। उसने कहा देखो भाई मैं ऐसा है, मैंने बीस हज़ार रुपये आपको दे दिए हैं, अब आप जानो आपका काम जाने, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। तो एक तरह का निष्क्रिय साझेदार है, उसको और आगे कोई मतलब नहीं, उसका मैनेजमेंट से कोई मतलब नहीं है, क्या नीतियाँ बनानी क्या करना है उससे उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। तो वो एक तरह का निष्क्रिय साझेदार होता है और उसकी जो उत्तरदायित्व है वो केवल पूंजी तक सीमित होता है, पैसे लगाने तक सीमित होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, लाभभागी साझेदार वह है जो, यानी कि जो लाभभागी साझेदार होते हैं वो कौन होता है। ये सारे ऐसे के ऐसे प्रश्न आपको मिलेंगे कि लाभभागी साझेदार से क्या आशा है, चार ऑप्शन आपको दिए रहेंगे। देखिए, लाभ हानि दोनों में हिस्सा लेता है, केवल लाभ में हिस्सा लेता है, केवल दायित्व में हिस्सा लेता है, या फिर कोई नहीं। चलिए आंसर देखें। प्रश्न का सही आंसर है बी, यानी कि केवल लाभ में हिस्सा लेता है। अब जो लाभभागी साझेदार होता है ना, वो केवल और केवल लाभ में हिस्सा लेगा, ठीक है ना। देखिए आपको समझाते हैं। देखिए, तो लाभभागी जो साझेदार होगा, इसको भागी कर लेना, लाभभागी जो साझेदार होता है वो केवल लाभ में हिस्सा लेता है, इसका एक निश्चित हिस्सा होता है। देखिए लाभभागी साझेदार क्या होता है, उनने कहा कि देखो ऐसा है, हम आपको पाँच लाख रुपए दे रहे हैं, अब आपकी पूंजी में आपके व्यापार में लाभ हो रहा है घाटा हो रहा है मुझे कोई मतलब नहीं, ठीक है ना। मुझे इस व्यापार के या फिर इस साल के अंत में पाँच लाख रुपए चाहिए अपने लाभ का हिस्सा, ठीक है। अब आपको लाभ हो रहा है हानि हो रहा है उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो लाभ हानि में उसका केवल कोई हिस्सा नहीं होता है, उसका केवल और केवल लाभ में हिस्सा रहता है और उसको उतना ही मिलेगा, पाँच लाख रुपए ही मिलेंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं होगा कि मान लीजिए पचास लाख के व्यापार में अगर साठ लाख का फायदा हो रहा है तो उसको पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे, अगर सत्तर लाख का फायदा हो गया तो छः लाख रुपए दिए जाएंगे, अगर एक करोड़ का फायदा हो गया तो आठ लाख रुपए दिए जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चाहे लाभ हो चाहे हानि हो उसको तो पाँच लाख रुपए चाहिए, ठीक है। तो ऐसा साझेदार कौन होता है, ऐसा साझेदार लाभभागी साझेदार होता है और इसका एक निश्चित अमाउंट होता है, इसको फाइनली इतना ही अमाउंट दिया जाता है। चाहे आपको ढेर सारा लाभ हो जाए तब भी आपको पाँच लाख देना है, चाहे आपको बहुत सारा घाटा हो जाए तब भी आपको उसको पाँच लाख देना है, यानी कि उसका फिक्स प्राइस होता है, फिक्स उसका फायदा लाभ होता है, उतना ही उसको देना होता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो अगला प्रश्न है, भारत में अधिनियम सबसे पहले कब बना था? जो कंपनी अधिनियम होता है वो भारत में कंपनी अधिनियम सबसे पहले कब बना था, ये आपसे पूछा जा रहा है। ये मैनेजमेंट की हिस्ट्री से प्रश्न है। देखिए 1856 में, 1745 में, 1956 में या फिर 1850 में, यानी भारत में कंपनी अधिनियम सबसे पहले, प्रश्न पर गौर करेंगे, सबसे पहले लिखा हुआ है, सबसे पहले कब हुआ था ये पूछा जा रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न का आंसर क्या है। प्रश्न का आंसर है डी, यानी कि 1850 में सबसे पहले कंपनी अधिनियम बना था। अब तीनों चीज़ हम आपको बता देते हैं, पहले कब बना था, स्वतंत्रता के बाद कब बना और वर्तमान में कौन सा चल रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए तो कंपनी अधिनियम सबसे पहले 1850 में बना था, ठीक है, और आज़ादी के बाद पहला कंपनी अधिनियम 1956 में बना तथा वर्तमान में कंपनी अधिनियम 2013 कार्य कर रहा है। तीनों प्रश्न आपके एक ही प्रश्न में 3 से 4 प्रश्न यहाँ पर कवर हो गए। अधिनियम सबसे पहले कब बना? 1850 में बना। सर अधिनियम स्वतंत्रता के बाद कब बना? तो 1956 में बना। सर वर्तमान में कौन सा अधिनियम कार्य कर रहा है? तो मेरे भाई वर्तमान में 2013 का अधिनियम कंपनी अधिनियम कार्य कर रहा है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये आज की वीडियो थी, कैसी लगी वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है कि वीडियो पसंद आ रही है, क्या हम इसको लगातार कंटिन्यू रखें या फिर बंद कर दें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपने लाइक नहीं किया है। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो का पीडीएफ दो दिन बाद आपको हमारे टेलीग्राम चैनल Success Junction पर देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम पर जाकर सर्च करेंगे तो आपको ये लोग इस लोगों के साथ में जो है आपको देखने को मिल जाएगा हमारा टेलीग्राम चैनल, वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। और कल की जो दोनों वीडियो हैं उन दोनों वीडियो का पीडीएफ आज सुबह ही मैंने अपलोड कर दिया है। जो कंप्यूटर वाली वीडियो थी और इससे पहले की सामान्य प्रबंधन की जो वीडियो थी उसका पीडीएफ अपलोड किया जा चुका है आज सुबह टेलीग्राम पर, ठीक है। तो जा करके वहाँ पर डाउनलोड कर लीजिए। बाकी आबकारी के प्रैक्टिस सेट आपके शुरू हो चुके हैं, अभी जो है कल हमने पहला प्रैक्टिस सेट अपलोड किया है, जाकर के देख सकते हैं। स्पेशल साइंस जो है जिसमें एनसीईआरटी के प्रश्न आ रहे हैं उन सभी प्रश्नों को हमने बिल्कुल डिटेल में कवर किया है, तो जाकर के जरूर देख लीजिएगा। इस वीडियो को दोस्तों तक जरूर शेयर करना, ये आपका उत्तरदायित्व है, समझ लीजिए, ठीक है ना। अपने दोस्तों के पास टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, हर जगह आपको शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा हमारा सपोर्ट करना है। चलिए जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। मैं अतुल शुक्ला आपसे विदा लेता हूँ, मिलेंगे कल सुबह एक नई वीडियो में।